एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का हमारे YouTube channel GYAN GANGA HINDI में। और आज हम बात करेंगे कक्षा नाइन्थ के political science के पांचवें अध्याय के बारे में, जिसका नाम है sansadiya loktantra ki sansthaye। Video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ कारणों की वजह से मैं आप सभी के लिए वीडियो प्रस्तुत नहीं कर रहा था, लेकिन मैं अब फिर आप सबके लिए वीडियो लेके हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो ज़रूर अपने दोस्तों में शेयर करें। वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस इस अध्याय में कौन-कौन से प्रश्न हैं और उनके क्या-क्या सही उत्तर हो सकते हैं। मैं आपको बता दूं, political science के बहुत से ऐसे छात्र होते हैं जिनको प्रश्न सही ढंग से समझ नहीं आता है। ऐसे में वे अच्छे उत्तर जानने के बाद भी प्रश्न का हल नहीं लिख सकते। ऐसे में हम इस वीडियो के माध्यम से ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर प्रश्न क्या कह रहा है और उसका उत्तर क्या हो सकता है। तो आइए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, अगर आपको भारत का राष्ट्रपति चुना जाए तो आप निम्नलिखित में से कौन सा फैसला खुद कर सकते हैं? यानी अगर आपको राष्ट्रपति बना दिया जाए तो आप कौन-कौन से फैसले करेंगे। इसका साफ-साफ मतलब ये है कि राष्ट्रपति के जो अधिकार होते हैं वहीं आप फैसले कर सकते हैं। अब ये ना समझे कि हम मनमाने ढंग से कुछ भी कर लें। तो राष्ट्रपति के अधिकार के क्षेत्र के अंतर्गत ये हो सकता है सही उत्तर कि दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक पर पुनर्विचार के लिए कह सकते हैं। पुनर्विचार यानी फिर से सदन जो है उस पर अपना विचार रखे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि ऐसा केवल दो बार ही हो सकता है। राष्ट्रपति पुनर्विचार के लिए दो बार ही लौटा सकता है। दो बार के बाद राष्ट्रपति को उसे मानना ही पड़ता है। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि ये प्रश्न का सही उत्तर होगा, दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक पर पुनर्विचार के लिए कह सकते हैं। दूसरा प्रश्न हमारे सामने आता है कि निम्नलिखित में से कौन राजनैतिक कार्यपालिका का हिस्सा होता है। तो आप जानते हैं कार्यपालिका दो तरह की होती है, एक होती है राजनैतिक कार्यपालिका और दूसरी होती है अस्थायी कार्यपालिका। राजनैतिक कार्यपालिका से मतलब ये हुआ कि जिन सदस्यों का या प्रतिनिधियों का चुनाव जनता करती है, इनका कार्यकाल निश्चित होता है, पाँच साल का या छह साल का जो भी हो। तो राजनीतिक कार्यपालिका उनको बोला जाता है। एक दूसरे अस्थायी कार्यपालिका होती है, जो हम कह सकते हैं कि जो अधिकारी हैं, पदाधिकारी, कर्मचारी हैं, वो अस्थायी कार्यपालिका के अंतर्गत आते हैं।
जो नौकरी है, कहा जा सकता है कि जिनकी नौकरी हुआ करती है वो किसी के द्वारा चुने नहीं जाते हैं, बल्कि वो परीक्षाओं को पूरा करके या पास करके आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ कह रहा है राजनीतिक कार्यपालिका, यानी जो लोग रिलेटिव है राजनीति से, तो राजनीति से गृह मंत्री जो है वो संबंधित होता है, तो इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा गृह मंत्री, क्योंकि गृह मंत्री जो होता है वो एक चुना हुआ सदस्य होता है, तो राजनीतिक कार्यपालिका के अंतर्गत वो आ जाएगा। तीसरा प्रश्न है कि न्यायपालिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा बयान गलत है? तो सही उत्तर होगा इसका कि संसद द्वारा पारित प्रत्येक कानून को सर्वोच्च न्यायालय की मंजूरी की जरूरत होती है। ये जरूरी नहीं कि सभी कानूनों के लिए वो सर्वोच्च न्यायालय के पास जाए, तो ये बयान जो है बिल्कुल गलत है। अगला प्रश्न हम लोग चलते हैं। चौथा प्रश्न है कि निम्नलिखित राजनीतिक संस्थाओं में से कौन सी संस्था देश के मौजूदा कानून में संशोधन कर सकती है? तो आप सभी को मालूम है कि कानून में संशोधन करने के लिए संसद के दो तिहाई सदस्य की अनुमति जरूरी होती है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा संसद। अगला हम लोग प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि कर रहा है उस मंत्रालय की पहचान करें जिसने निम्नलिखित समाचार जारी किए होंगे। आपको मालूम मालूम होगा कि बहुत सारे मंत्रालय होते हैं जो अलग-अलग कामों को देखते हैं। तो कह रहा है कि आप बताएं कि ये समाचार जो है किस मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं। पहला है कि देश से जूट का निर्यात बढ़ाने के लिए एक नई नीति बनाई जा रही है, यानी जूट जो है वो भारत से दूसरे देशों के लिए जाए, इसके लिए एक नीति बनाई जा रही है, एक पॉलिसी बनाई जा रही है। तो ये कौन सा मंत्रालय होगा जो इस तरह की नीति या पॉलिसी बनाएगा? तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, क्योंकि व्यापार से संबंधित जो विभाग हैं वो वाणिज्य के अंतर्गत आता है, तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय जो है इस तरह की नीति बना सकता है। ख है ग्रामीण इलाकों में टेलीफोन सेवाएं सुलभ कराई जाएगी, यानी गांव जो है वहां टेलीफोन जो है वो सुलभ कराया जाए, तो इसके लिए कौन जिम्मेवार होगा? तो यहाँ रक्षा मंत्रालय दिया है, हालांकि ये सही नहीं है, आप इसको करेक्शन कर लेंगे और करेक्शन करके लिख लेंगे सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, क्योंकि सूचना देने का काम जो है या सेवा देने का जो काम है वो टेलीकॉम सेंटर के अंतर्गत आता है, तो ये सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा ये समाचार जारी किए गए होंगे।
ग है सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी पीडीएस जिसको हम बोलते हैं, उसके तहत बिकने वाले चावल और गेहूं की कीमतें कम की जाएगी। यानी जो डीलर के पास हमें अनाज मिलते हैं तो उसकी दाम कम की जाएगी, ये कौन तय करेगा? तो इसके लिए समाचार निकाला गया होगा कृषि, खाद्यान्न और सार्वजनिक मंत्रालय के द्वारा, जिन्होंने ये सभी सुविधाएं प्राप्त करने के लिए समाचार पत्र निकाले होंगे। अगला हम प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, पल्स पोलियो अभियान शुरू किया जाएगा। तो चूंकि पल्स पोलियो जो है वो स्वास्थ्य से संबंधित है तो इसका विज्ञापन या समाचार निकाला गया होगा स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा। तो इस तरह से हम लोग आसानी से प्रश्नों को अगर समझ जाएं तो हल कर सकते हैं। अब आइए अब हम लोग देखते हैं छठे प्रश्न को। छठा प्रश्न है कि देश की विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में से उस राजनीतिक संस्था का नाम बताएं जो निम्नलिखित मामलों में अधिकार का इस्तेमाल कर सकती है। यानी यहाँ कुछ सवाल हैं, आपको बताना है कि इस तरह का काम कौन कर सकता है। जिसमें क है कि सड़क, सिंचाई जैसे बुनियादी ढांचों के विकास और नागरिक की विभिन्न कल्याणकारी गतिविधियों पर कितना पैसा खर्च किया जाएगा। तो आपको मालूम है कि बिना संसद के या बिना विधायिका के अनुमति के एक रुपया भी न तो कोई खर्च कर सकता है और न ही वसूल सकता है। तो जाहिर सी बात है कि किसी भी तरह की अगर विकास गतिविधि करनी है और उसमें पैसे खर्च होने हैं तो उसमें किसकी जो है जिम्मेदारी तय होती है या उस तरह के अधिकार कौन रखता है, तो जाहिर सी बात है ये हो हमारा उत्तर हो जाएगा विधायिका। ख है कि स्टॉक एक्सचेंज को नियमित करने संबंधी कानून बनाने की कमेटी के सुझाव पर विचार विमर्श करती है। तो कमेटी जो बनेगी वो किसी ना किसी कार्यपालिका के हिस्से की बनेगी, तो इसलिए इसका सही जवाब हो जाएगा कार्यपालिका। ग है कि दो राज्य सरकारों के बीच कानूनी विवाद पर निर्णय लेती है। आपको पता है कि जब कभी विवाद होता है तो उस विवाद को सुलझाने का काम न्यायपालिका करती है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा न्यायपालिका। ग है भूकंप पीड़ितों की राहत के प्रयास के बारे में सूचना मांगती है कि भूकंप में जितने लोग पीड़ित हुए उनको क्या-क्या सुविधाएं दी गई, ये कौन मांग कर सकता है? तो ये कार्यपालिका मांग कर सकती है। हो सकता है कभी कभार जो है इसमें विधायिका भी इन्वॉल्व हो जाती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कार्यपालिका अब्लिक विधायिका। सातवें प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। सातवां प्रश्न है कि भारत का प्रधानमंत्री सीधे जनता द्वारा क्यों नहीं चुना जाता? निम्नलिखित चार जवाबों में से सबसे सही को चुनकर अपनी पसंद के पक्ष में कारण दीजिए। यानी प्रधानमंत्री जो होते हैं वो डायरेक्ट जनता क्यों नहीं डिसाइड कर लेती है कि यही प्रधानमंत्री होगा। इसके लिए नीचे चार जवाब दिए गए हैं, उसमें से सबसे सही जवाब आपको चुनना है और फिर उसके पक्ष में आपको तर्क भी देना है कि आखिर आप इस जवाब के साथ क्यों जाना चाहते हैं।
मैं इसका सही जवाब क ले रहा हूँ। क है कि संसदीय लोकतंत्र में लोकसभा में बहुमत वाली पार्टी का नेता ही प्रधानमंत्री बन सकता है, यानी जिसको बहुमत मिलती है, जिस पार्टी को ज़्यादा से ज़्यादा सीटें आती है संसद संसद में, वो व्यक्ति जो है वो तय करता है कि कौन प्रधानमंत्री होगा। तो आखिर यहाँ देखने वाली बात यह है कि जिसको बहुमत मिलता है, तो इसके पीछे कारण क्या है? कारण यह है कि जनता उसे अपने प्रतिनिधि के द्वारा चुनकर भेजती है और जनता भी उसके साथ होती है। माननीय प्रधानमंत्री जो है वो कहीं ना कहीं से संसद का सदस्य होता है और ऐसे में उस संसद सदस्य को भी जनता चुन करके ही भेजती है। तो ये तो डिसाइड नहीं हो पाता है जनता के द्वारा कि वही प्रधानमंत्री बने, लेकिन हाँ ये ज़रूर होता है कि जिस पार्टी को सबसे ज़्यादा लोग वोट देते हैं उसी पार्टी का प्रधानमंत्री होता है। यहाँ एक अलग प्रश्न है। आठ नंबर के तीन दोस्त एक ऐसी फिल्म देखने गए जिसमें हीरो एक दिन के लिए मुख्यमंत्री बनता है और राज्य में बहुत से बदलाव लाता है। इमरान ने कहा कि देश को इसी चीज़ की ज़रूरत है। रिजवान ने कहा कि इस तरह का बिना संस्थाओं वाला एक व्यक्ति खतरनाक राज करता है। शंकर ने कहा कि यह तो एक कल्पना है, कोई भी मंत्री एक दिन में कुछ भी नहीं कर सकता। ऐसी फिल्म के बारे में आपकी क्या राय है? इसका उत्तर जानने से पहले मैं आपको बता दूं, इस फिल्म का नाम है नायक, जिसमें अनिल कपूर ने बहुत ही सुंदर अभिनय किया है, साथ ही अमरीश पुरी ने भी अच्छा अभिनय किया है। तो उस फिल्म की ये कहानी है कि एक रिपोर्टर रहता है अनिल कपूर और वो नेताजी से कड़े सवाल करता है, फिर नेताजी फंस जाते हैं और उसे एक दिन का प्रधानमंत्री बनने का अवसर मिलता है। इस क्रम में वो बहुत सारे मंत्रियों को तबादला करता है, बहुत सारे सुधार भी करता है। उसको देख करके यहाँ तीन अलग-अलग छात्रों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं। कह रहा है कि क्या आप इस तरह की फिल्मों के बारे में अपनी क्या राय देते हैं? उत्तर लिखा जाएगा कि ऐसी फिल्मों में मेरी राय यह है कि कोई भी मंत्री एक दिन में कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि आपको पता है कि किसी भी कार्य को करने के लिए या कोई भी व्यक्ति है या कोई भी संस्था है वो संविधान की अनुरूप ही कार्य करता है। तो कोई भी मंत्री या कोई भी व्यक्ति जो है ऐसा कुछ नहीं कर सकता। आपने देखा होगा कि जब मंत्री पद की शपथ दिलाई जाती है तो कई घंटे टाइम लग जाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं कर सकता रियल रियल लाइफ में, क्योंकि ये तो फिल्म चूंकि रियल लाइफ होती है तो इस तीन घंटे में सब कुछ हो जाता है, लेकिन रियल लाइफ में ऐसा होना बहुत ही ज़्यादा नामुमकिन है, क्योंकि यह लोकतांत्रिक संस्था के अंतर्गत नहीं आता है, यह एक काल्पनिक फिल्म है। यानी लोकतंत्र में इस तरह की कोई भी व्यवस्था नहीं है कि बिना चुना हुआ व्यक्ति जो है वो डायरेक्ट प्रधानमंत्री बन जाए।
अब हम लोग चलते हैं इसी तरह के एक अलग प्रश्न, नौवें प्रश्न की ओर। नौवां प्रश्न है कि एक शिक्षिका छात्रों की संसद के आयोजन की तैयारी कर रही है। उसने दो छात्रों को अलग-अलग पार्टियों के नेताओं की भूमिका करने को कहा है। उसने उन्हें विकल्प भी दिया है, यदि वे चाहें तो राज्यसभा में बहुमत दल के नेता हो सकते हैं, अगर चाहें तो लोकसभा में बहुमत दल प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह विकल्प दिया जाए तो आप क्या चुनेंगे, यानी लोकसभा का बनना चाहेंगे या राज्यसभा का बनना चाहेंगे? तो उत्तर लिखेंगे कि मैं लोकसभा से प्राप्त बहुमत दल का नेता बनना चाहूंगा। यहाँ नेत्री बननी चाहूंगी लड़की लिख सकती हैं। तो अगर मुझे मौका दिया जाए तो मैं लोकसभा का बहुमत प्राप्त दल का नेता बनना चाहूंगा। क्यों बनना चाहूंगा? क्योंकि इसके नेता प्रधानमंत्री होते हैं और इस पद में बहुत ज़्यादा सम्मान होता है, एकता होती है, राष्ट्र की अखंडता का दर्शन भी होता है। राष्ट्रपति के, सॉरी, प्रधानमंत्री के पास बहुत सारे अधिकार भी होते हैं। चूँकि लोकसभा में जो लोग होते हैं वो डायरेक्ट जनप्रतिनिधि जनता के द्वारा चुन करके आते हैं, और जैसा कि आपने पढ़ा होगा जब कि प्रधानमंत्री के पास कितनी ज़्यादा पावर होती है, कितनी ज़्यादा प्रतिष्ठा उसे मिलती है, तो आपको ज़रूर ये एहसास होगा कि हमें लोकसभा का बहुमत दल का नेता होना ज़्यादा पसंद है। तो इस तरह से इसका सही उत्तर हो सकता है। ये एक अलग प्रश्न है दसवां, करे कि आरक्षण पर आदेश का उदाहरण पढ़कर तीन विद्यार्थियों ने न्यायपालिका की भूमिका पर अलग-अलग प्रतिक्रिया की। आपने इस अध्याय में देखा होगा कि जो साहनी थे और भारत सरकार थी, उनके बीच जो मुकदमा हुआ उसमें किस तरीके से न्यायालय ने अपना निर्णय दिया। तो उसी आदेश को पढ़ करके तीन व्यक्तियों ने अलग-अलग विचार अपने व्यक्त किए। इनमें से कौन सी प्रतिक्रिया न्यायपालिका की भूमिका को सही से समझ, समझती है, ये आपको बताना है। तो सबसे अच्छा जो जवाब है वो अंजैया का है। वो कह रहे हैं कि न्यायपालिका स्वतंत्र है क्योंकि वह सरकार के आदेश के खिलाफ फैसला सुना सकती थी। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को उसमें संशोधन का निर्देश दिया था। तो कहने का मतलब ये है कि अंजैया बोल रहा है कि न्यायपालिका बिल्कुल स्वतंत्र है, वो किसी के दबाव में काम नहीं करती है, वो निष्पक्ष रूप से काम करती है, और तभी तो उसने सरकार के आदेश में संशोधन करने का निर्देश दिया था और फिर सरकार ने उसमें संशोधन किया भी। तो यहाँ उत्तर लिखेंगे, मैं अंजैया को सही मानता हूँ या मानती हूँ कि न्यायपालिका स्वतंत्र है, वह सरकार के आदेश के खिलाफ फैसला सुना सकती थी। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार को उसमें संशोधन का निर्देश दिया था।
अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर कि बिहार विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो कुल संख्या दो सौ तिरालीस है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न संख्या बारह है कि बिहार विधान परिषद का गठन कैसे होता है? तो आइए इसको हम लोग देखते हैं। लिखेंगे, भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत विधान परिषद के सभा के गठन का प्रावधान है। इसका गठन विधानसभा के अपने विशिष्ट बहुमत यानी कुल सदस्यों की संख्या का दो बटा तीन बहुमत से पारित कर संसद को भेजा जाता है तथा संसद बना, कानून बनाकर संबंधित राज्य में विधान परिषद का आरंभ या अंत कर सकते हैं। आपको मालूम ही होगा कि विधान परिषद जो है वो सभी राज्यों में नहीं है। छह राज्य हैं जहां विधान परिषद मौजूद है। आपको बता दूं कि ये विधान परिषद जो है वो गठित किए जा सकते हैं, भंग भी किए जा सकते हैं। गठित करने के लिए या भंग करने के लिए आपको दो बट्टा तीन बहुमत से जो है विधानसभा में जो है इस बात को पारित करना पड़ता है कि विधान परिषद का गठन हो या अगर गठन किया गया है तो उसको ख़त्म कर दिया जाए। तो इसके बाद संसद के पास जाता है, संसद उसे कानून बनाती है और कानून बनाने के बाद जो है ये तय होता है कि वहाँ विधानसभा रहेगा या विधानसभा जो है उसको ख़त्म कर दिया जाए। अगर बात करी जाए इसके सदस्यों की, तो इसके सदस्यों की संख्या जो है न्यूनतम चालीस है और अधिकतम जो है एक बट्टा तीन है। तो इस तरीके से इसका गठन किया जाता है। अब जहाँ तक रही इसके चुनाव की बात, तो इसके चुनाव में विभिन्न वर्ग या संस्था के लोग जो है शामिल होते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़रूर अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा आप लोगों को ये वीडियो मेहनत लगा करके बनाई जाती है। निश्चित ही अगर आप एक दो चार शेयर कर देते हैं तो उससे मेरा भी कुछ फ़ायदा हो सकता है। उम्मीद करता हूँ एक बार फिर आप लोग ज़रूर इस बात को ध्यान में रखेंगे। तब तक आप पढ़ते रहें, सीखते रहें, देखते रहें। धन्यवाद।